अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी chicken malai tikka, लेकिन लेग में। बहुत ही मज़ेदार, झटपट घर पर आसानी से बनती है और बहुत ही डिलीशियस बनती है, उंगलियां चाटते रह जाओगे ऐसी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये रेसिपी बनाने के लिए हमें तकरीबन एक किलो तक की चिकन लेग पीस चाहिए होगी जो शोल्डर के साथ आती है। हाँ, तकरीबन एक किलो में तीन बैठती हैं। और आप देख सकते हैं चर्बी निकाल ली है, दो तीन पानी से धो के अच्छे से नितार लिया, आप पैट ड्राई कर लीजिए और इसमें इस तरीके से स्लिट्स लगवा लीजिए, आगे पीछे जो कट्स होते हैं ना, डीप कट्स लगा लीजिएगा कि मसाला हम जब मैरिनेट करें तो अंदर तक जाए। एक बाउल के अंदर ये चार सौ ग्राम दही फेंटी हुई है, एक पैकेट पूरी तरीके से क्रीम, फ्रेश क्रीम का डाल दीजिए ऐसे। अब यहाँ पर मैं मसाले डाल देती हूँ थोड़े। एक छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर डाल दीजिए। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच काला नमक, थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच हमारा साबुत नॉर्मल वाला नमक जो आता है वो, आधा छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला लाल मिर्ची का पाउडर। यहाँ पर मैंने चार पांच हरी मिर्चियों को थोड़ा पानी डालकर इसका पेस्ट बना लिया है, तो ये मैं मेरे स्वाद अनुसार डाल रही हूँ, तकरीबन दो तीन छोटे चाय के चम्मच, बट ये टोटली आपके ऊपर है, आपने मिर्च जितनी डालनी है आप डाल सकते हैं। और एक छोटा नींबू था मेरा तो मैंने एक डाल दिया है। अगर आपका नींबू मीडियम साइज़ का भी हो तो आधा डालिएगा और अगर बड़ा हो तब भी आधा डालिएगा, क्योंकि हमने चाट मसाला डाला है तो ज़्यादा खट्टापन नहीं हो जाए ना। अब एक छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लीजिए ये सारी चीज़ों को। एक छोटा चाय का चम्मच कसूरी मेथी को हाथों की मदद से क्रश करके डालकर उसे भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और ये जो मैरिनेशन है हमारी चिकन के ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए और बहुत अच्छे से वेल कोट कीजिए, आगे पीछे ऊपर नीचे साइड्स पर। ये जो स्लिट्स आप देख सकते हैं उसके अंदर बहुत ही अच्छे से डालिएगा सो that अच्छे से अंदर तक सारा मसाला जाए। मसाला जाएगा तो और ज़्यादा टेस्टी लगेगी चिकन ना। अब जब बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए तो मैं इसे ढक कर तकरीबन दो तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। अब आप चाहें तो बेस्ट है अगले दिन रात को, यानी कि रात भर उसे ढक कर फ्रिज में रहने दें, नेक्स्ट डे उसे बन पका लीजिएगा। अब एक दो घंटा हो चुका है, फ्राई पैन का चूल्हा चालू कर दीजिए, तीन चार टेबलस्पून मक्खन और थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और हमारी जो मैरिनेट करी हुई चिकन है इसमें से मैरिनेशन हल्का हल्का निकाल लीजिएगा और ये ज़्यादा मैरिनेशन वाली मत डालिएगा। और बाकी का मैरिनेशन हमने साइड पर रखा है, बाद में इस्तेमाल करेंगे, ये आप देख सकते हैं।
तो यहाँ पर तकरीबन 3-4 मिनट हो जाए तो हमारी चिकन को पलट दीजिए। अगर आपके पास डीप कढ़ाई हो नॉन स्टिक वाली तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगी, बट मेरे पास नहीं है तो मुझे फ्राई पैन में ही करना पड़ रहा है क्योंकि नॉन स्टिक होना चाहिए ना, नहीं तो अगर नॉर्मल लेंगे ना आप कढ़ाई या फ्राई पैन तो वो चिटकने लगेगी, तो मज़ा पूरा ख़राब हो जाएगा हमारी चिकन का। 2-3 मिनट फास्ट आंच पर पकाने के बाद पलट दीजिए और पलटने के बाद स्लो आंच करके इसे ढककर 10-15 मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए। जब 10-15 मिनट हो जाएगी तो फिर से पलट दीजिएगा और फिर से 10-15 मिनट पका लीजिएगा। तो दोनों ओर से तब तक पकाएं जब तक आपकी चिकन गल नहीं जाती। अब मेरे साथ एक छोटी सी <laughs> ट्रेजेडी हो गई, मेरा गैस चला गया, तो मुझे क्या करना पड़ा मालूम है, मैंने इसे इंडक्शन पे शिफ्ट कर दिया, तो मैंने ढक कर नहीं पकाया, अब मैंने खुले में ही पका लिया है, लेकिन आप ढक कर पकाइएगा और बेस्ट रहेगी कि अगर आपके पास कढ़ाई या थोड़ी डीप फ्राई पैन हो नॉन स्टिक तो वो ज़्यादा बेटर रहेगी। तो चलिए ये आप देख सकते हैं कि आप बढ़िया से स्पॉट्स भी आ गए हैं, दोनों ओर से पक भी चुकी है और तकरीबन 20-25 मिनट हो चुकी है। मैं बार-बार उलट-पलट कर रही थी और आप देख सकते हैं ग्रिलिंग स्पॉट्स भी आ गए हैं, बढ़िया से सुनहरी गोल्डन कलर आ गया है मेरी ये चिकन के ऊपर। तो मैं कर देती हूँ
इंडक्शन को बंद। आप चूल्हे पर पकाए हैं तो चूल्हे को कर दीजिए बंद।
अब यहाँ से 2 से 3 तरीके हैं। आपकी कढ़ाई और फ्राई पैन जो है वो अच्छा डेप्थ है उसमें और अच्छा ऊंडा सा है और बड़ा सा है, तो आप चिकन के पीसेस को साइड पर रखकर ये जो मसाला हमने बनाया था उसे आप बीच में डालकर भून लीजिएगा। अब ये एक तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि आपकी कढ़ाई और फ्राई पैन के अंदर जो आपका जो तेल है उसी के अंदर पहले तो आप पहले आपके ये चिकन निकाल लीजिए पीसेस एक प्लेट में और ये मसाला डालकर इसे भून लीजिए। अब मैं तीसरा वे इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मेरी जो आपने फ्राई पैन देखी है वो चौड़ी है लेकिन डेप्थ नहीं है, तो मैंने एक कढ़ाई ली है, उसके अंदर ये जो तेल जो था और मक्खन वाला जो तेल था वो सारा डाल दिया, अच्छा गर्म हो गया तो ये जो मसाला है मैं सारा डाल देती हूँ। अब आप चाहें तो मीडियम या फास्ट आंच पर इसे बार-बार चलाते रहिए और पका लीजिए। तब तक पकाएं जब तक है ना तेल नहीं थोड़ा-थोड़ा छूटने लगता और ये अच्छा थिक नहीं हो जाता और हमारा मसाला अच्छा पक नहीं जाता, क्योंकि सबसे पहले तो थोड़ा लूज़ हो जाएगी और पतली लगेगी आपको ग्रेवी, लेकिन उसे बार-बार चलाते रहिएगा मीडियम आंच पर। और आप देख सकते हैं कुछ देर बाद ये इस तरीके से गाढ़ी होने लगेगी और हल्का-हल्का तेल छूटने लगेगा, बस वहाँ तक ही। जब आप देखें हल्का-हल्का तेल छूटने लगा है तो यहाँ मैं चिकन के पीसेस डाल देती हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर, और इसको है ना थोड़ा सा मैंने स्लो आंच कर दिया और जो भी या मेरे फ्राई पैन के अंदर जो भी लगा हुआ था वो भी सारा मैं इस्तेमाल कर लेती हूँ, डाल देती हूँ हमारी ग्रेवी के अंदर। इसे अच्छे से पलट दीजिए कि हमारे वेल कोट हो जाए चिकन पीसेस। और मैं तीसरी वाली भी चिकन के पीसेस के ऊपर डालकर उसे भी अच्छे से वेल कोट कर लेती हूँ। चूल्हा कर दीजिए बंद। खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। थोड़ा सा अगर आप नींबू का रस डालना चाहें तो साइड पर नींबू रख दीजिएगा, जैसे मन करेगा वो डालकर खा लेगा।
तो है ना बढ़िया सी मज़ेदार सी चटपटी रेसिपी है, लेकिन आसान भी है, मस्त भी है और खाने में बढ़िया लजीज है। तो ये बन गई हमारी मज़ेदार सी chicken malai tikka leg piece. मैंने इसे बढ़िया से पराठों के साथ खाया है, आप चाहें तो रोटी के साथ खा सकते हैं या किसी भी चावल ज़ाफ़रानी राइस या किसी के भी साथ सर्व कीजिए। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक तो लाइक बनता है इस वाले वीडियो पर, लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक शेयर कीजिएगा। अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको बनाया आपने तो कैसी लगी। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।